तो ये वीडियो लगभग 20 मिनट का है, वीडियो को अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए, और ये वीडियो आपका जीवन बदल सकता है। सिर्फ 20 मिनट के आसपास का ये वीडियो है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल, नहीं किया तो अभी कीजिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Settlement TV। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा होगा, उसको प्रेस कर लीजिएगा। उसके बगल में एक बेल आइकन भी होता है, उसको भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैंने आपको बताया है FRAUD loan apps harassment के बारे में। अगर आपने भी किसी फर्जी लोन एप्लीकेशन से लोन लिया है या किसी ऐसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लिया और वहां पर अपने कुछ डॉक्यूमेंट्स आपने प्रोवाइड करा दिए और वो लोन एप्लीकेशन आपको परेशान कर रही है और आप बहुत ज़्यादा प्रताड़ित हैं उस लोन एप्लीकेशन से, तो आज की ये वीडियो आप बिल्कुल कंटिन्यू एंड तक वॉच कीजिएगा। आपको बहुत सारी बातें मैं डिटेल में आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो अगर मैं आपसे बताऊं तो यहाँ पर जो मैंने अपडेट दिया है ये नवंबर 2022 का है और फिलहाल बहुत सारी लोन एप्लीकेशन ऐसी हैं प्ले स्टोर में जो कि फ्रॉड हैं, फर्जी हैं, जिनकी कोई भी एनबीएफसी नहीं है, कोई भी बैंक नहीं है, सात दिनों के लिए लोन प्रोवाइड कराती हैं। सपोज कीजिए कि आपको अगर उन्होंने तीन हज़ार रुपये का लोन प्रोवाइड कराया तो आपके बैंक अकाउंट में आएंगे लगभग पंद्रह सौ से लेकर दो हज़ार रुपये और बाकी आ, बाद में ब्याज लगा के उस लोन अमाउंट यानी तीन हज़ार का आपको हो सकता है सात दिन में तीन हज़ार पाँच सौ रुपये पे करना पड़े। उसके बाद जब आप पे कर देंगे, हो सकता है आपको दोबारा से फिर से आपकी बिना अनुमति के आपको लोन प्रोवाइड करा दिया जाए और उसके बाद फिर आपसे अवैध वसूली की जाए। ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ में हो रहा है। और जब आप उस लोन को पे करने में सक्षम नहीं होते हैं या उस लोन को समय पर पे नहीं कर पाते हैं, फिर शुरू होता है आपके साथ में उत्पीड़न का खेल। या आप अगर पे भी कर देते हैं उसके बाद भी आपसे बार बार पैसे की डिमांड की जाती है। ऐसी बहुत सारी लोन एप्लीकेशन है जो कि फ्रॉड हैं, फर्जी हैं, उनकी कोई एनबीएफसी बैंक नहीं है, वो केवल अपने मनमाने तरीके से प्ले स्टोर में प्ले स्टोर के माध्यम से एप्लीकेशन उनकी लोग डाउनलोड करते हैं और वो अपने मनमाने तरीके से जो है अवैध वसूली करते हैं, भारतीय लोगों को अवैध तरीके से परेशान करते हैं। और ये ज़्यादातर लोग इंडोनेशिया, चाइना, पाकिस्तान, इन कंट्रीज़ में बैठकर ऑपरेट करते हैं लोन एप्लीकेशंस को। कुछ लोग भारतीय भी इनका सपोर्ट करते हैं। तो काफ़ी दुख होता है ये बात जानकर कि जब आ, कोई भी कार्रवाई करती है, कोई भी जांच एजेंसी कार्रवाई करती है और जब उसमें वो बहुत सारे एक्यूज को पकड़ती है, जो भी आरोपी होते हैं या जिनके ऊपर आरोप साबित हो गए हैं, उनको जब पकड़ती है तो पता चलता है कि उसमें कुछ इंडियन भी शामिल है। और ये बहुत ही एक शर्मनाक बात है। अगर आप भी ऐसी किसी भी लोन एप्लीकेशन से लोन लेकर फंस गए हैं तो आज की ये वीडियो बहुत ही आपके लिए कारागार साबित होने वाली है, बहुत ही आपको फ़ायदा पहुंचाने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपसे कोई भी आ, मैं बोल सकता हूँ कि किसी को अच्छा लगे या बुरा, लेकिन आ, अगर मैं आपसे बात करूँ तो मैं आपको वही बताऊंगा जो कि सच है।
और सच ये है कि आज अभी अगर मैं आपसे बात करूं तो बहुत लाखों भारतीय इन फर्जी लोन एप्लीकेशन के जाल में फंस चुके हैं और बहुत सारे लोग अपना जीवन गंवा भी चुके हैं। आप लोगों को शायद पता भी होगा, बहुत सारी ऐसी न्यूज़ भी आती रही हैं। पिछले दो ढाई साल से मैं इन इस टॉपिक पर वीडियो बना रहा हूं और बहुत सारी मेरी वीडियोस पर लाखों व्यूज़ भी आए हैं, क्योंकि लोग परेशान हैं, वो वीडियो देखते हैं, फिर उनको थोड़ी सी सहूलियत मिलती है और सहूलियत के अनुसार जो है फिर बाद में आ, वो लोग वही मतलब ट्रीटमेंट करते हैं उनके साथ में जो फर्जी लोन एप्लीकेशन वाले उनके साथ में करते थे। तो यदि आपने किसी भी लोन एप्लीकेशन से लोन ले लिया है और आपको पता है कि ये लोन एप्लीकेशन फर्जी है, सात दिन का लोन प्रोवाइड करा रही है, इसके अलावा आपको पता है कि उनकी कोई भी एनबीएफसी नहीं है, कोई भी बैंक नहीं है, या उन्होंने जो आपको लोन एग्रीमेंट लेटर या सैंक्शन लेटर प्रोवाइड कराया है वो एकदम फर्जी है, फेक है, तो आपको ऐसे में करना क्या है? सबसे पहली बात, जैसे ही आपको पता लगता है कि सात दिन वाली लोन एप्लीकेशन है, तो पहले आप उनसे लोन एग्रीमेंट लेटर मांगिए। जाहिर सी बात है वो लोन एग्रीमेंट लेटर आपको प्रोवाइड नहीं कराएंगे, वो आपको कुछ पीसी के या जो भी उनका सिस्टम है उसके स्क्रीनशॉट भेजेंगे। उनके जो एजेंट हैं जब वो आपको कॉल करेंगे तो उसके स्क्रीनशॉट भेजेंगे, स्क्रीनशॉट भेजेंगे या फिर वो आपको कोई फर्जी लोन एग्रीमेंट लेटर प्रोवाइड करा देंगे। तो ये आपके साथ में अमूमन होता ही होगा और बहुत सारे लोग जो है जो लोन एग्रीमेंट लेटर या सैंक्शन लेटर की डिमांड करते हैं उनके साथ में यही खेल खेलते हैं ये लोग। और जब आ, उनको गुस्सा आता है, जो उनके रिकवरी एजेंट है उनको गुस्सा आता है, तो फिर वो आपकी contact list के नंबर्स वगैरह आपको भेजना चालू कर देते हैं। तब आपको पता चलता है कि अरे मेरी contact list तो इनके पास सेव है, और फिर वो आपको धमकी देते हैं कि हम आपके contact list में कॉल करेंगे, आपकी सिस्टर को कॉल करेंगे, आपके ब्रदर को कॉल करेंगे, आपके रिलेटिव्स को कॉल करेंगे, आपके फ्रेंड सर्कल में हम आपकी न्यूड पिक्स वायरल कर देंगे। ये अमूमन यही होता है लोगों के साथ में और लोग इसी बात से परेशान हो जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके साथ में ऐसा कुछ भी हो रहा है, कोई भी फर्जी लोन एप्लीकेशन अगर आपके आपको परेशान कर रही है, और बहुत सारी मौजूद हैं प्ले स्टोर में फर्जी लोन एप्लीकेशन, समथिंग मुझे तो ऐसा लगता है कि 500 से 1000 जो है फर्जी लोन एप्लीकेशन प्ले स्टोर में मौजूद होंगी। सबसे पहले अगर आपको कोई काम करना है तो वो ये है कि आपको पैनिक नहीं होना है, आपको परेशान नहीं होना है। वो आपको केवल ये अगर बोलते हैं कि हम आपकी न्यूड पिक बनाएंगे या आपकी कोई ऐसी पिक बना देंगे जिसमें मतलब आपके ऊपर चोर लिख देंगे और उसको वायरल कर देंगे, या हम आपके रिलेटिव में कॉल करके उनको गालियां देंगे, या हम आपके रिलेटिव्स को कॉल करेंगे और उनसे बुरा भला बोलेंगे, उनको गलत गलत लिंक्स भेजेंगे, गलत गलत मतलब बोल सकता हूँ आप समझ ही सकते हैं, तो गलत गलत तरीके के फ़ोटो भेजेंगे, इमेजेस भेजेंगे, वीडियो भेजेंगे, जिसमें आपका हम चेहरा काट कर मतलब जो चेहरा है उसको उस इमेज में से कट करके और एक दूसरी आ, बोल सकता हूँ कि मॉर्फ पिक पर उसको लगाकर भेजेंगे, ठीक है, और वो पिक न्यूड होगी। तो ऐसे बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा परेशान होती हैं जो फीमेल बॉरोवर्स होते हैं, जो इन फर्जी लोन एप्लीकेशन के जाल में फंस जाते हैं। सबसे ज़्यादा ये जो है मतलब फीमेल्स को बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही परेशान करते हैं। इसमें क्या होता है, लोग अपने घर का जो भी सामान होता है उस तक को बेचकर उनका पेमेंट करने की कोशिश करते हैं। कुछ लोगों ने अपने घर, मकान, दुकान, ज़मीनें तक बेच दी है। लेकिन आपको करना क्या है, आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना है। अगर आपने इनसे लोन ले लिया है, एक रुपया भी इनका लोन चुकाने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये आपके पास कॉल करते हैं, आपको धमकी देते हैं, आपको परेशान करते हैं, सबसे पहले आपको एक काम करना है, नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में जाना है, अपनी कंप्लेंट रजिस्टर करानी है। अगर वहाँ भी नहीं जा सकते, मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है साइबर क्राइम पोर्टल का, आप साइबर क्राइम पोर्टल पर कंप्लेंट रजिस्टर कराइए, वो भी आपके नियरेस्ट पुलिस स्टेशन तक फॉरवर्ड कर दी जाती है। कंप्लेंट में आपको जो भी आपके साथ में HARASSMENT हो रहा है वो सब आपको लिखवाना है। साथ ही साथ आपको ये लिखवाना है कि ये जो लोन एप्लीकेशन है ये फर्जी तरह से वर्क कर रही है, इनकी कोई भी एनबीएफसी नहीं है, कोई भी बैंक नहीं है। और भारत में अगर कोई लोन प्रोवाइड कराता है ऑनलाइन किसी भी माध्यम से, डिजिटल तरीके से, तो उसका एनबीएफसी या बैंक रजिस्टर्ड होना जरूरी होता है। तो ये कोई भी एनबीएफसी बैंक रजिस्टर्ड नहीं है। साथ ही साथ ये मेरे डेटा का मिसयूज कर रहे हैं, जो कि आईटी एक्ट का उल्लंघन है। कोई भी आपके डेटा का मिसयूज नहीं कर सकता, कोई भी आपकी contact list में कॉल करके आ, उनको नहीं बता सकता कि आपने लोन लिया है। तो इस प्रकार से आप कंप्लेंट रजिस्टर कराइए। कंप्लेंट में एक बात आप और लिखवाइएगा कि मुझे डर है कि ये लोग मेरे आधार कार्ड, पैन कार्ड का मिसयूज कर सकते हैं, ताकि इन फ्यूचर अगर आधार कार्ड, पैन कार्ड का आपके मिसयूज होता है, क्योंकि जो कि होता है, मैंने बहुत बार देखा है, बहुत सारे लोगों का आधार कार्ड, पैन कार्ड का मिसयूज हो जाता है और बाद में वो लोग परेशान हो जाते हैं। तो अगर आपके आधार कार्ड, पैन कार्ड का मिसयूज हो रहा है तो आपके पास एक प्रूफ रहेगा कि मैंने इस लोन एप्लीकेशन से लोन लिया था, जहां पर मैंने गलती से अपने आधार कार्ड, पैन कार्ड अपलोड कर दिया था, मुझे ज्ञात नहीं था कि ये लोन एप्लीकेशन फर्जी है और अब मैं इसके जाल में फंस चुका हूं। तो ये सब इस प्रकार से आपको कंप्लेंट पूरी एक तैयार करनी है, जो कि पुलिस स्टेशन में आपको कंप्लेंट देनी है। बहुत सारे लोग मुझसे कहते हैं कि जब वो पुलिस स्टेशन जाते हैं तो पुलिस उनको बोलती है कि पेमेंट कर दो। नहीं, आप पुलिस को पूरी बात बताइए कि भारत में लोन प्रदान करने के क्या नियम है। बिना एनबीएफसी कंपनी, बिना बैंक बिना बैंक जो बिना बैंक आरबीआई रजिस्टर्ड बैंक के कोई भी लोन एप्लीकेशन लोन प्रोवाइड नहीं करा सकती है। ये रूल है। या तो कोई राज्य सरकार जो है वो अपने बिहाफ पर लोन प्रोवाइड करा सकती है, या कोई बैंक एनबीएफसी होना चाहिए वो लोन प्रोवाइड करा सकती है, और बैंक और एनबीएफसी आरबीआई रजिस्टर्ड होनी चाहिए। तो अगर आपको कोई भी फर्जी loan application loan agreement letter भी भेजती है तो आप लोन एग्रीमेंट लेटर को चेक कीजिए, आरबीआई की ऑफिशियल वेबसाइट पर एनबीएफसी की लिस्ट डाउनलोड कीजिए, उसमें फिर आप सर्च कीजिए कि उस एनबीएफसी का नाम है या नहीं है। बहुत सारे तरीके हैं, इस पर मैं एक विस्तार में वीडियो बना दूंगा और बना भी चुका हूं, मेरे चैनल पर बहुत सारी आपको वीडियोस मिल जाएंगी, how to check RBI NBFC list, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बात करूं तो बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं, तो परेशान नहीं होना है। सिंपली आपको कंप्लेंट रजिस्टर करानी है, कंप्लेंट पर कार्रवाई करानी है और साथ ही साथ आरबीआई के सचेत पोर्टल में भी आपको इसकी सूचना देनी है। आरबीआई के सचेत पोर्टल का लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, डिस्क्रिप्शन चेक कीजिएगा। और यदि आप वास्तविक में परेशान हैं, मतलब आप लोन लेना चाहते हैं, तो आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में True Balance लोन एप्लीकेशन का लिंक प्रोवाइड कराया है, जो कि आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी के बिहाफ पर वर्क करती है एप्लीकेशन, मतलब उनकी खुद की एनबीएफसी है ट्रू क्रेडिट्स प्राइवेट लिमिटेड। इसके अलावा उनकी एक सब्सिडरी एनबीएफसी है ममता प्रोजेक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, आप चाहें तो उससे ट्राई कर सकते हैं। अवेल फाइनेंस का भी मैंने आपको लिंक दिया है। तो अगर आपको लोन ही लेना है, अगर आपको नीड है पैसे की, तो NBFC registered लोन एप्लीकेशन से आप लोन ले सकते हैं। कभी भी किसी भी फर्जी लोन एप्लीकेशन से आप लोन मत लीजिएगा। जब तक आपको किसी एप्लीकेशन के बारे में पता ना हो कि इनकी कौन सी एनबीएफसी है, कौन सी बैंक है, तब तक ऐसी किसी भी एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल मत कीजिएगा। और बहुत सारे लोग तो गूगल पे सर्च करके, गूगल पे पता नहीं कौन कौन से लिंक आते हैं, वहाँ से एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेते हैं, पूरा उनका फ़ोन का डेटा जो है लोन एप्लीकेशन के पास चला जाता है। अब ये डेटा जाता कैसे, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। जिस वक्त आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं उस वक्त आप बहुत सारी परमिशंस को अलाउ करते जाते हैं, और जैसे ही आप अलाउ करते हैं डेटा उनके पास जाना स्टार्ट हो जाता है। जैसे आपने कॉन्टैक्ट की परमिशन को अलाउ किया तो कॉन्टैक्ट का आपका डेटा उनके पास चला गया। जैसे ही आपने मान लीजिए मीडिया स्टोरेज की परमिशन को आपने अलाउ किया तो आपका जितना भी डेटा है वो उनके पास चला जाता है। हालांकि मैंने ऐसे बहुत कम केसेस देखे हैं जिसमें किसी की फ़ोन की गैलरी को एक्सेस किया गया हो, लेकिन आपका जो आधार कार्ड, पैन कार्ड होता है, जो सेल्फी होती है और जो contact list होते हैं और जो इवन मैसेजेज होते हैं, मैं यहाँ पर व्हाट्सएप मैसेज की बात नहीं कर रहा हूँ, मैसेजेज होते हैं, तो वो तक वो जो लोन एप्लीकेशन है वो आपकी रीड कर सकती है। आप समझते हैं आप कितना आ, बोल सकता हूँ कि एक आ, बहुत ही बड़े खतरे से गुजर रहे हैं। तो आप इस बात को ध्यान रखिएगा, अगर आपने लोन ले लिया है चुकाने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी अगर फर्जी लोन एप्लीकेशन है, और अगर आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी या बैंक के बैंक से आपने लोन लिया है या उनकी किसी एप्लीकेशन से लोन लिया है तो उसको समय पर चुकाइएगा, वरना आपका सिबिल स्कोर हैम्पर हो जाएगा। अब फर्जी लोन एप्लीकेशन तो सिबिल में लोन अपडेट करती नहीं है, ये बात भी ध्यान रखिएगा। आपको समय समय पर सिबिल चेक करते रहना है, बार बार की बात नहीं कर रहा हूँ। समय समय पर सिबिल का आप आ, बहुत सारे लोग सब्सक्रिप्शन लेकर भी चेक करते हैं, तो चेक कर लीजिएगा। सिबिल हो गया, अब आजकल तो बहुत सारी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज आ गई हैं, जैसे क्रेफाई मार्क हो गया, एक्सपीरियन हो गया। तो आ, मैं यहाँ पर ट्रांस यूनियन सिबिल की बात कर रहा हूँ, तो सिबिल वगैरह अपना चेक करते रहा कीजिए, जिससे कि आपको कहीं ऐसा ना हो जो आपने आधार कार्ड, पैन कार्ड फर्जी लोन एप्लीकेशन में दिया है और उन्होंने कहीं और से लोन वगैरह ले लिया है आपके आधार कार्ड, पैन कार्ड पर। तो ये भी एक मैं आपको बात बता देता हूँ कि आपको ये सब कुछ चेक करते रहना है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि सर आपने तो बता दिया कि पुलिस कंप्लेंट करा दो, फिर इससे होगा क्या, वो लोग तो फिर भी प्रताड़ित करेंगे। जी हाँ, वो लोग फिर भी प्रताड़ित करेंगे, फर्जी लोन एप्लीकेशन फिर भी आपको प्रताड़ित करेंगे। इसके लिए आपको अपना माइंड सेट तैयार करना होगा, आपको पैनिक नहीं होना है। देखिए आजकल बहुत सारे ऑनलाइन फ्रॉड हो रहे हैं, आपको सिंपली अपने contact list में जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं उन सभी को ये बात बतानी है कि आप लोगों के पास यदि मुझसे जुड़ा हुआ कोई भी मैसेज आता है, किसी भी प्रकार का अभद्र मैसेज आता है, किसी भी प्रकार की कॉल आती है, तो याद रखिएगा कि मेरे फ़ोन को हैक कर लिया गया है एक लोन एप्लीकेशन के द्वारा, मेरे फ़ोन का एक्सेस ले लिया गया है एक फर्जी लोन एप्लीकेशन के द्वारा, धोखे से मुझसे वो एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गई थी, मुझे जानकारी नहीं थी उस वक्त। तो इस प्रकार से आप अपने कॉन्टैक्ट में बता सकते हैं। और यदि आपके पास कोई भी कॉल आता है, मतलब अपने कॉन्टैक्ट को बोलिएगा, यदि आपके पास कोई भी कॉल या मैसेज आता है या व्हाट्सएप पर मैसेज आता है तो आप उसको ब्लॉक कीजिएगा, इग्नोर कीजिएगा और उसकी सूचना मुझे दीजिएगा। बस आपको इतना बोलना है। और एक बात और बता दीजिएगा उनको कि मैंने इस संबंध में पुलिस कंप्लेंट रजिस्टर करा दी है और जिस पर पुलिस आगे कार्रवाई कर रही है। ठीक है, आपको इतना बोलना है और दिमाग में से टेंशन निकाल देनी है। खासकर मैं जो फीमेल्स हैं उनके लिए बताना चाहूँगा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है अपना जेवर बेचकर उनका पेमेंट करने की। मेरे पास एक मैसेज आया था और उन्होंने मुझे बताया था कि वो अपना सारा ज्वेलरी बेच चुकी हैं, दस हज़ार रुपये के, वो मतलब तीन हज़ार रुपये उनको कभी दिए गए होंगे, फिर उन्होंने दोबारा उनको फिर लोन दे दिया गया, फिर लोन दे दिया गया, तो समथिंग उनको प्राप्त हुए होंगे कुछ दस हज़ार रुपये और उन्होंने पेमेंट डेढ़ लाख रुपये तक का कर दिया है, लेकिन फिर भी उनको परेशान किया जा रहा है, फिर भी उनको आ, मतलब प्रताड़ित किया जा रहा है। तो ये बात याद रखिएगा, बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। आजकल सबको पता है, सबके साथ में फ्रॉड होते हैं। बहुत सारे लोग आ, मैंने अभी कल ही देखा था फेसबुक पर, मेरे एक फ्रेंड ने एक पोस्ट की हुई थी कि आ, मेरे मेरा जो फेसबुक प्रोफाइल है उसको किसी ने हैक कर लिया या मेरे नाम की सेम मतलब फेसबुक प्रोफाइल बना ली और लोगों से रुपए की डिमांड कर रहा है कोई व्यक्ति। तो किसी को भी पैसे देने की आवश्यकता नहीं है। यदि कोई भी आ, मुझे समस्या होगी तो मैं स्वयं ही आपको कॉल करूंगा या मैं स्वयं ही आपसे संपर्क करूंगा। मैं आपसे कभी भी मैसेंजर के माध्यम से किसी भी पैसे या रुपए की डिमांड नहीं करूंगा। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। सभी को पता है कि आजकल साइबर फ्रॉड्स, ऑनलाइन फ्रॉड्स बहुत सारे चल रहे हैं, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। सभी लोग जानते हैं और सब जब आप अपने परिवार में बहुत सारे लोग नहीं बताते हैं, यदि आप बता देंगे तो ऐसी कोई बहुत बड़ा कोई पहाड़ नहीं टूट जाएगा आपके ऊपर। ये बात ध्यान रखिएगा कि आपको बहुत ही होशियारी से, बहुत ही समझदारी से इन फर्जी लोन एप्लीकेशन से आपको बचना है। सबसे पहले आपको जो भी आपने परमिशन दे रखी है उसको रिमूव कीजिएगा और हो सके तो contact list डिलीट करने की कोशिश कीजिएगा। उसका वीडियो का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, how to delete contact list from loan apps, और आगे लिखेंगे Settlement TV और सर्च करेंगे तब भी वो आपको वीडियो मिल जाएगी contact list डिलीट करने वाली। तो बहुत सारी जगह अभी भी ये एप्लीकेशन की, अभी भी इस वीडियो की जो ट्रिक है वो वर्क कर रही है, बहुत सारी जगह वर्क नहीं कर रही है। तो आप देख सकते हैं आपकी लोन एप्लीकेशन पे अगर ये वर्क कर जाती है फर्जी लोन एप्लीकेशन पे तो बहुत ही अच्छी बात है। तो फ्रॉड लोन एप्लीकेशन से आपको डरना नहीं है, घबराना नहीं है, इनको रिपेमेंट नहीं करना है, एक भी रुपया का रिपेमेंट आपको नहीं करना है इनके लिए। फिर से सुन लीजिएगा, अगर कोई फर्जी लोन एप्लीकेशन है जिनकी कोई एनबीएफसी या कोई भी बैंक नहीं है, ये बहुत लूट चुकी है भारतीय लोगों को, आपको इनको एक भी रुपए की पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। और बहुत सारे लोग जो आपको ज्ञान देंगे बहुत सारी अलग अलग वीडियोस के माध्यम से कि हम तो पूरा कोर्स बेच रहे हैं साहब, हम तो फर्जी लोन एप्लीकेशन से आपका जो भी पैसा गया उसको हम रिकवर करा सकते हैं, आपको लोन दिलवा सकते हैं। तो ऐसे लोगों से भी सावधान रहिएगा, क्योंकि आपके आधार कार्ड, पैन कार्ड का ऐसे लोग मिसयूज करा रहे हैं।
और यदि करा दिया है तो आप नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में जाकर ऐसे लोगों के खिलाफ कंप्लेंट रजिस्टर जरूर कराइएगा जो लोग आपके आधार कार्ड, पैन कार्ड का मिसयूज करा के आपको फर्जी लोन एप्लीकेशन से लोन प्रोवाइड कराते हैं, फर्जी contact list बनवाकर। तो ये भी काम मत कीजिएगा कभी भी, इससे भी आपके अकाउंट का फ्रीज होने का खतरा रहता है। बहुत सारे लोगों के बैंक अकाउंट फ्रीज हो गए हैं क्योंकि बहुत सारी बड़ी-बड़ी ट्रांजैक्शंस होती हैं जिसमें बहुत सारा पैसा आता है, फिर बैंक उनसे पूछती है कि ये पैसा कहाँ से आया है, आप हमें बताइए, हमें डिटेल्स चाहिए, फिर उनके पास कोई भी जवाब नहीं होता है। ठीक है, उसके बाद बैंक अकाउंट फ्रीज हो जाता है और फिर बाद में काफ़ी ज़्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ता है। बैंक को भी आपको जवाब देना होता है कि ये जो आप ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं ये कहाँ कर रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं। तो इन सब बातों का ख्याल रखिएगा और किसी भी फर्जी लोन एप्लीकेशन का रिपेमेंट मत कीजिए, ना ही इनसे लोन लीजिए और ना ही इनकी प्रताड़ना से आपको घबराना है या डरना है। तो डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। कोई भी आपके मन में सवाल है आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत सारे लोग आते हैं, वीडियोस देखते हैं, लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं। चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसी प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए मिलती रहेंगी। फिलहाल नवंबर 2022 का अपडेट है। बहुत सारी फर्जी लोन एप्लीकेशन जो है प्ले स्टोर में वापस आ चुकी हैं। कुछ के नाम हो सकता है मैं आपको यहाँ पर बता दूं। तो अगर मैं आपसे बात करूं तो देखिए, प्ले स्टोर को जब मैंने ओपन किया था, बहुत सारी एप्लीकेशन, जैसे कि मैं आपसे बात करूं क्लाउड लोन नाम से, तो मैंने उसकी क्रिटिकल रिव्यूज वगैरह पढ़े, क्रिटिकल रेटिंग्स चेक करी, क्या ही लिखा है क्रिटिंग, क्रिटिकल रिव्यूज वगैरह। तो किसी ऐप को इंस्टॉल कर रहे हैं पहले उसके बारे में प्रॉपर नॉलेज लीजिए, ऐसे ही किसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल मत कीजिए। हो सकता है फ्रॉड एप्लीकेशन हो, फ्रॉड लोन एप्लीकेशन हो, तो क्रिटिकल रिव्यूज, क्रिटिकल रेटिंग्स वगैरह चेक कीजिए रेटिंग्स के सेक्शन में जाके, और वहां पर जो पॉजिटिव रेटिंग्स है वो भी चेक कीजिए, किसी इंडियन ने दिए या सभी नाम विदेशी है वहां पर। तो पैसे दे के रेटिंग्स भी करवाई जाती हैं और ये फर्जी लोन एप्लीकेशन यही करती हैं, पैसे देकर रेटिंग्स करवाती हैं। तो इन सब बातों से आपको बच के रहना है। जैसे क्लाउड लोन हो गया, और एक और एप्लीकेशन है जिसका नाम है Lightening Rupee. तो यहां पर अगर मैं आपसे क्लाउड लोन की बात करूं तो बहुत सारे लोगों को प्रताड़ित कर रहा है क्लाउड लोन। Lightening Rupee भी बहुत सारे लोगों को प्रताड़ित कर रहा है। इसके अलावा और इन सब का मैंने आपको जो बोल सकता हूं लोगो है वो आपको मैंने थंबनेल पर दे दिया है वीडियो की, तो थंबनेल आपने देखा ही होगा, जाहिर सी बात है। तो इस प्रकार की जो लोन एप्लीकेशन है इनसे आपको बिल्कुल बचकर रहना है, बिल्कुल भी ऐसी किसी भी लोन एप्लीकेशन के आपको झांसे में नहीं आना है। एक और लोन एप्लीकेशन है स्क्वायरल लोन। तो ऐसी जो लोन एप्लीकेशन है इनसे डरना नहीं है, घबराना नहीं है, बस इनका रिपेमेंट मत करो। कर लें, ये क्या कर सकते हैं, घर तो आ नहीं जाएंगे क्योंकि फर्जी हैं, घर आएंगे तो फिर आपके पास भी तो जो है नियरेस्ट पुलिस स्टेशन है, लठ तो आपके पास भी होता है।
तो बिल्कुल नहीं डरना है, बिल्कुल परेशान नहीं होना है और ऐसे किसी भी लोन एप्लीकेशन के दबाव में आके इनको अंधाधुंध रिपेमेंट करने की या एक भी रुपया रिपेमेंट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जरूर कर लीजिएगा, जरूर कर लीजिएगा। ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। और यदि आप लोन लेना चाहते हैं तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दिया है True Balance लोन एप्लीकेशन का, लेकिन सभी terms and condition, loan agreement letter, sanction letter वगैरह ध्यान से पढ़ लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी सवाल है, आप डायरेक्ट मुझसे पूछना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके डीएम के माध्यम से पूछ सकते हैं। तो बस यही था आज की इस वीडियो में, और फिर से फिर से एक बार रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, फिर किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।